बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी sarsuo ka saag की रेसिपी। बहुत ही इजी टू कुक है, जिस तरीके से मैं बताऊंगी आपको, अगर उस तरीके से आपने अगर saag बनाया तो आपका जो saag है वो मिनटों में तैयार हो जाएगा। पालक हमने यहाँ डेढ़ किलो इस्तेमाल किया है और sarsuo ka saag भी तकरीबन हमारे पास जो है वो दो किलो से ढाई किलो के करीब होगा जो saag के पत्ते हैं। दोनों को अच्छे से साफ़ करके हमने धो लिया है। खुले पानी से धोना है आपने ताकि मिट्टी वगैरह कोई भी ना रहे पालक के और saag के पत्तों के। बथुआ हमारे पास अवेलेबल नहीं था, वरना वो भी इसमें ऐड कर देते। कुकर के अंदर हमने सारे पत्ते ऐड कर दिए हैं और मज़ीद इसके अंदर आधा से एक गिलास पानी हम ऐड करके कुकर को कैप करके कुक करेंगे अच्छे से। दस से पंद्रह मिनट हमने इसको कुकर की मदद से कुक किया है। जो saag के पत्ते हैं वो काफ़ी अच्छे से कुक हो चुके हैं। बहुत ही अच्छे से ज़बरदस्त किस्म का ये कुक हो चुका है। अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। मिक्सी यहाँ हमने अपनी ले ली है। मिक्सी के अंदर हम उतने saag के पत्ते ऐड करेंगे। हम पूरा saag नहीं बना रहे हैं, यहाँ पे हाफ क्वांटिटी बना रहे हैं। तो उस हिसाब से हमने इसके अंदर अदरक, लहसुन और हरी मिर्च ऐड की है। छः से सात हमने हरी मिर्च ऐड की है, आठ से दस जवे लहसुन के ऐड किए हैं और तकरीबन फिफ्टी ग्राम्स हमने इसके अंदर अदरक ऐड की है। इन तमाम मसालों को हमने अपनी कढ़ाई के अंदर ऐड कर दिया। इसको कुक करने के लिए रखेंगे अच्छे से। बेसन ऐड करेंगे यहाँ तकरीबन दो से ढाई चम्मच बेसन का इस्तेमाल होगा। ये लाजमी है। अगर आपके पास मकई का आटा अवेलेबल है तो आप मकई का आटा इस्तेमाल कीजिए, वो भी बेस्ट रहेगा। बेसन का अच्छे से हमने पेस्ट बनाकर इसके अंदर ऐड कर दिया है और इसकी अच्छे से मिक्सिंग कर लेंगे ताकि जितना बेसन की जो है वो हमने काफ़ी अच्छे से मिक्सिंग कर ली है। अब इसके अंदर हम वो वाटर ऐड करेंगे जो हमने मिक्सी के अंदर ऐड नहीं किया था। तकरीबन हाफ़ लीटर के करीब वाटर है जो हमने saag का जो पानी है असल वो इसके अंदर ऐड कर दिया है। वो ऐड करने के बाद इसको इतना कुक करना है ताकि सारा पानी जो है वो ड्राई हो जाए और जो हमारा saag है अच्छे से पक जाए। तड़के की बारी आती है तो हमने पाँच से छः हरी मिर्च लिए हैं, बीच से दो कर लिए हैं, एक प्याज लिया है चॉप कर लिया है, लहसुन के हमने आठ से दस जवे लिए थे वो भी चॉप कर लिए हैं और अदरक का इस्तेमाल किया है दो से तीन इंच का टुकड़ा हमने अदरक का इस्तेमाल किया है। देसी घी का इस्तेमाल किया है यहाँ पर। अगर आपके पास मक्खन हो तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तमाम चीज़ों को काफ़ी अच्छे से हमें फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं लेना है। तड़के का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसी हिसाब से हम इसका तड़का लगाएंगे।
तड़का हमारा जो है वो रेडी हो चुका है, saag भी हमारा पक चुका है, तो इसके अंदर ऐड कर देंगे। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत मज़े की खुशबू आ रही है। आप इसको मकई की रोटी के साथ या चावल के आटे के पराठे के साथ खाएं, बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। सर्दियां आई और आपने saag नहीं खाया तो समझ लें आपने कुछ नहीं खाया। तो सर्दियां एंजॉय कीजिए और मज़ेदार सी मेरी saag की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, थम्स अप प्रेस कीजिएगा और बेल का नोटिफिकेशन लाजमी प्रेस कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।